नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। सेट नंबर वन जो है, जैसे कि हम कंप्लीट जिस प्रकार डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं उस प्रकार सॉल्व करा रहे हैं, तो इससे पहले के पोर्शन जो है नहीं देखा आपने, साइड में आई बटन में लिंक मिल जाएगा। आज हम देखेंगे 71 से लेकर 100 तक के जो है वो प्रश्न, और इसमें पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन के 10 प्रश्न, शिक्षण कौशल के 10 प्रश्न और बाल मनोविज्ञान के 10 प्रश्न जो है वो आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं 71 प्रश्न से। प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य नहीं है, आपको बताना है। तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो, ये ऑप्शन नंबर जो डी आपका दे रखा है, ये जो है वो राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य जो है वो नहीं होता है। राष्ट्रीय विकास जो परिषद है उसके सदस्यों में राज्य जो हैं उनके मुख्यमंत्री भी आते हैं, उसके साथ साथ प्रधानमंत्री भी आते हैं और उसके साथ साथ नीति आयोग जो है उनके सदस्य भी आते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 72, टैक्स आधार में वृद्धि के अनुरूप कर की दर बढ़ने को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रगतिशील कर जो है वो कहा जाता है। अगला प्रश्न 73 है, नौकरशाही के सिद्धांत के संस्थापक या जनक कह सकते हैं कौन थे? चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो सही हो जाएगा आपका option number B, Max Weber जो है वो आपका सही हो जाएगा। मैक्स वेबर की बात करें तो ये जो है वो एक जर्मन समाजशास्त्री थे। जर्मन समाजशास्त्री जो है ये थे, जिन्होंने कह सकते हैं औपचारिक तौर पर पहली बार ब्यूरोक्रेसी जो है उसका अध्ययन भी जो है वो किया था। प्रथम बार ब्यूरोक्रेसी का अध्ययन भी जो है वो औपचारिक तौर पर जो है वो किया था। अगला प्रश्न 74 है, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये जो है वो अबुल फजल जो है वो लिखा हुआ है। ये जो है वो अबुल फजल जो है, यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि अबुल फजल जो है वो किस सूफी संत के जो है वो पुत्र थे। चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? तो सही हो जाएगा आपका option number A, Sheikh Mubarak जो है वो सही हो जाएगा। अबुल जो फजल हैं वो मुगल काल के एक प्रसिद्ध विद्वान और कवि के रूप में भी जो है वो जाने जाते हैं। अगला प्रश्न 75 है, पर्वतों की लगातार श्रृंखला जो है वो कौन सी है जिसकी उत्पत्ति भारत की समुद्री सीमा के लगभग जो है वो समानांतर है? तो चार ऑप्शन है, आपका सही होगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी घाट जो है वो आपका सही हो जाएगा। पश्चिमी घाट आप कह सकते हैं भारत में पर्वतों की एक ऐसी श्रृंखला है जिसकी उत्पत्ति जो है वो भारत की जो समुद्री सीमा है उसके लगभग जो है वो समानांतर है। और पश्चिमी घाट पर्वत की बात करें तो वो जो है वो गुजरात से लेकर जो है वो दक्षिण भारत में केरल के मालाबार तट जो है वहाँ तक जो है वो फैला हुआ है। अगला प्रश्न 76 है, तमिलनाडु तथा कर्नाटक से गुजरने वाली नदी जो है वो कौन सी है? चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही हो जाएगा, कावेरी नदी जो है वो हो जाएगा। कावेरी नदी जो है उसका उद्गम स्थल जो है वो कर्नाटक के कुर्ग जिले से या कुर्ग जिले में स्थित एक ब्रह्मगिरी पहाड़ी है, वहाँ से जो है वो स्टार्ट है और समुद्र तल से ऊंचाई जो है उसकी लगभग 1341 जो है वो मीटर है।
और लगभग जो है आप कह सकते हैं 800 किलोमीटर की दूरी तय कर जो है तमिलनाडु होते हुए जो है, जो ये गंग, ये कावेरी नदी जो है उसकी बात मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, तो ये तमिलनाडु होते हुए जो है वो बंगाल की खाड़ी में जो है वो जाकर गिरती है। और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट इसका जो कि बार-बार प्रश्न पूछा जाता है, दक्षिण भारत की गंगा के रूप में भी जो है इसे जाना जाता है। गोदावरी को और कावेरी को लेकर काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो गोदावरी को भी कहीं-कहीं आपको लिखा देखने को मिलता है बुक्स में, परंतु मुख्यतः जो है वो कावेरी को ही दक्षिण भारत की जो है वो गंगा के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न 77 है, भारतीय सिविल सेवा किस गवर्नर जनरल वायसराय के शासन के दौरान आरंभ जो है वो की गई थी? चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? सही होगा आपका option number D, Lord Cornwallis जो है इनके शासन के दौरान आरंभ जो है वो किया गया था। और महत्वपूर्ण पॉइंट इनके बारे में सबसे कि भारत में नागरिक सेवा का जनक भी जो है इन्हीं को माना जाता है, नागरिक सेवा का जनक। इसके अलावा वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का वर्क जो है वो करता है। अगला प्रश्न 78 देखते हैं, निम्न में से कौन सा बैंक भारतीय रिजर्व बैंक के एक एजेंट के रूप में जो है वो कार्य करता है? चार ऑप्शन है, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई। अगला प्रश्न है 79, विश्व व्यापार संगठन जो अब गैट के स्थान पर है, तो आपको बताना है उसका मुख्यालय जो है वो कहाँ स्थित है। तो विश्व व्यापार संगठन जो है, जब जिसको हम कहते हैं W T O, World Trade Organization, तो आपका मुख्यालय बताना है, सही कौन सा होगा? सही होगा आपका option number D, option number D यानी कि जिनेवा जो है वो सही हो जाएगा। मुख्यालय यदि जिनेवा ना होता तो आप कह सकते हैं स्विट्जरलैंड जो है आपको ऑप्शन में देखने को मिल सकता था, क्योंकि स्विट्जरलैंड के जनेवा में जो है वो स्थित है। अगला प्रश्न 80 देखते हैं, बांग्लादेश जो है उसका राष्ट्रीय गान आमार सोनार बांग्ला जो है वो किसने लिखा था? तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा ये आपको वीडियो के मेन कमेंट में जो है वो टाइप करके बताना है। ये भी मैं आपको बता दूं कि स्वदेशी आंदोलन 1905 के अवसर पर जो है जो व्यक्ति हैं इन चारों ऑप्शन में जो सही होगा उन्होंने जो है वो आमार सोनार बांग्ला जो है वो लिखा था, और बाद में यही जो है गान आप कह सकते हैं बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान जो है वो बन गया था। तो आपको वीडियो के मेन कमेंट में जो है उनका नाम जो है वो टाइप करके बताना है। तो देखते हैं कितने लोगों को जो है वो पता है। बढ़ते हैं चलिए अब हम अगले पोर्शन की तरफ, यानी कि शिक्षण कौशल। तो शिक्षण कौशल पे आधारित 10 प्रश्न आपके आते हैं 81 से 90 तक। तो 81 प्रश्न है, प्राथमिक कक्षा में सकारात्मक वातावरण निर्मित करने के लिए एक शिक्षक को जो है वो क्या करना चाहिए? तो ये जो है आपके चार ऑप्शन है। तो चार ऑप्शन में से आपका पहला ही ऑप्शन जो है वो सही होगा कि विभेद जो है वो नहीं करना चाहिए और प्रत्येक बच्चे जो है उसके लिए समान लक्ष्य सुनिश्चित करना चाहिए।
अगला प्रश्न देखते हैं 82, कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए एक शिक्षक को उचित है। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, प्रश्न पूछना। प्रश्न पूछने से छात्र है उनकी रुचि आती है, उत्सुकता बरकरार बनी रहती है, कह सकते हैं उनमें थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी भी जो है वो इसी से बनती है या जागृत होती है। अगला प्रश्न देखते हैं 83, आप एक अति सक्रिय बालक जो है उसको कैसे सही दिशा में लाएंगे? ये जो है आपका सीटेट का प्रश्न है, सीटेट में आ चुका है एक बार, तो उसे श्याम पट आदि साफ करने का काम देंगे। ये मैं आपको ऑलरेडी जो है वो बता भी चुका हूँ। उसकी जो अति सक्रियता है उसे जो है किसी प्रकार के कार्य में आप बिजी रखेंगे तो जो सक्रियता है उसकी नकारात्मक जो है वो नहीं हो पाएगी। अगला प्रश्न 84 है, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? सबसे पहली विशेषता जो है वो हो जाएगी धैर्य और दृढ़ता। शिक्षक में कह सकते हैं सबसे महत्वपूर्ण विशेषता जो है ये हो जाएगी। अगला प्रश्न 85 है, प्रत्येक जो शिक्षार्थी है वो स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ है कि, तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी वाला कि कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में जो है वो एक समान नहीं होते हैं। तो ये जो है वो इसका अर्थ जो है वो हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 86, पियाजे जो हैं उनके संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक या संवेदी प्रेरक जिसे भी हम कहते हैं अवस्था किसके साथ संबंधित है? तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण। अनुकरण भी आप देख रहे हैं तो ये भी जो है काफ़ी आपको हेल्प करेगा इस ऑप्शन को जो है वो टिक करने में, क्योंकि संवेदी जो प्रेरक या इंद्रिय गामक अवस्था है वो पूरी तरीके से कह सकते हैं अनुकरण पर ही आधारित जो है आपको देखने को मिलती है। अगला प्रश्न 87 है, सूक्ष्म शिक्षण सरलीकृत शिक्षण प्रक्रिया है जो छोटे आकार की कक्षा में कम समय में पूर्ण होती है। ये कथन जो है वो किसका है? तो कथन किसका है? ये जो है वो डी डब्ल्यू एल एन का जो है कथन है। अगला प्रश्न 88 है, शिक्षण को आनंददायक, मनोरंजक और रुचिपूर्ण बनाने हेतु उत्तम प्रविधि है। तो चार ऑप्शन है, कौन सी प्रविधि सही होगी? सही होगी आपकी ऑप्शन नंबर बी, खेल या गतिविधि आधारित प्रविधि। अगला प्रश्न 89 है कि निःशक्त जो बच्चे हैं उनके लिए समेकित शिक्षा या समावेशी शिक्षा भी आप कह सकते हैं, उसकी केंद्रीय प्रायोजित योजना जो है उसका उद्देश्य जो है वो है। तो उद्देश्य है के बाद डैश में आपको क्या फिल करना है यह बताना है, उसमें निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध जो है वो कराना।
तो बात कर लेते हैं उत्तर की, सही होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, नियमित विद्यालय जो है उनमें निःशक्त जो बच्चे हैं उनको शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना, ये जो है आपका सही हो जाएगा। इस फिल इन the blanks की जगह जो है वो नियमित विद्यालयों जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं नब्बे नब्बे प्रश्न है आपका कि विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां जो है वो रह जाती हैं उनके निदान के बाद डैश होना चाहिए। तो चार ऑप्शन है, क्या होना चाहिए? तो समुचित उपचारात्मक कार्य जो है वो होना चाहिए। आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा। इसी के साथ हमारे जो है वो शिक्षण कौशल के जो है वो दस प्रश्न समाप्त होते हैं। बढ़ते हैं अब हम बाल मनोविज्ञान के दस प्रश्न, 91 से यहाँ पर 100 होगा, 100 तक जो है आपके प्रश्न होंगे। तो 91 प्रश्न है आपका कि बचपन के सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता है। चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? तो मान्यता है कि जो बचपन है वो वृद्धि और परिवर्तन की अनूठी अवधि है। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 92 देखते हैं। मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल है, आपको बताना है। तो सबसे जटिल अवस्था जो है वो किशोरा अवस्था जो है वो होती है, इसीलिए स्टेनले हॉल ने इसे संघर्ष और तूफान की अवस्था भी जो है वो कहा है। अगला प्रश्न 93 देखते हैं। आंशिक दृष्टि दोष युक्त बालक का कक्षा जो है वो व्यवहार कैसा होता है, या बालक का कक्षा में व्यवहार जो है वो कैसा होता है। तो चार ऑप्शन है। वह पुस्तकों को आंखों के निकट लाकर पढ़ता है, बिल्कुल पढ़ता है जब दृष्टि दोष है। वह शिक्षक से अक्षर स्पष्ट ना दिखने की शिकायत करता है, बिल्कुल करता है। श्यामपट्ट पर लिखे हुए नोट, लिखे हुआ, लिखा हुआ जो भी भाग है उसको नोटबुक में जो है वो नहीं उतार पाता है। तो आप कह सकते हैं तीनों ही आपके जो है वो सही हो जाएंगे, उपरोक्त सभी जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 94, मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास का कौन सी अवस्था, बाल विकास यहाँ पर की होगा, बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल व कठिन है। तो अभी प्रश्न आया था, वहाँ पर मैंने आपको बताया था किशोरावस्था जो है आपका सही हो जाएगा, क्योंकि स्टेनले हॉल की बहुत ही फेमस जो है वो डेफिनेशन है, कथन है उनका, कह सकते हैं कि किशोरावस्था बड़े ही संघर्ष, तनाव, तूफान का जो है वो काल है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक ना किया हो, वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो लाइक और शेयर जो है वो अवश्य करते रहिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न 95 की तरफ। व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? तो चार ऑप्शन है, सही हो जाएगा आपका वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण। काफ़ी प्रश्न इसमें आपको सीटेट पर आधारित भी देखने को मिल सकते हैं। अगला प्रश्न 96 है, सीखने के प्रयास और भूल सिद्धांत का प्रतिपादन जो है वो किसने किया था? तो किसने किया था? ये जो है वो थार्नडाइक ने जो है वो किया था। ऑप्शन बी जो है आपका सही हो जाएगा। प्रयत्न या प्रयास और भूल का सिद्धांत जो है वो इन्होंने ही जो है वो दिया था।
और ये भी कह सकते हैं जो इन्होंने अपना सिद्धांत दिया था उसमें ये बताया था कि प्राणी जो है वो अपनी त्रुटि के बार बार करने में ही कह सकते हैं उसमें सुधार करता रहता है और इस तरीके से प्राणी में जो है वो मैच्योरिटी या कह सकते हैं परिपक्वता जो है वो आती जाती है। अगला प्रश्न 97 है, व्यक्तिगत विभिन्नता निम्न में से किस क्षेत्र में प्रदर्शित होती है? तो शारीरिक विभिन्नता भी हो जाएगा, बौद्धिक विभिन्नता भी हो जाएगा, सांवेगिक विभिन्नता भी हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन उपरोक्त सभी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 98, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है आपको बताना है। तो कौन सी नहीं है? दल समूह में रहने की अवस्था, ये पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता में नहीं आता है, क्योंकि दल समूह जो है ये कह सकते हैं आपका बहुत ही बाद में आता है। पूर्व बाल्यावस्था जो है आपकी तीन से छः वर्ष में लगभग मानी जाती है। तो इस अवस्था में अगर विशेषताओं की बात करें तो बच्चे में अनुकरण करने की प्रवृत्ति होती है। अनुकरण मतलब कह सकते हैं नकल करना, कॉपी करना। जिज्ञासा की प्रबल प्रवृत्ति होती है, उसे हर चीज़ जानने का एक अंदर से बना रहता है कि ये क्या है, ये कैसे है, इस टाइप की चीज़ें हैं। खेलने की प्रवृत्ति भी रहती है, खिलौनों की आयु भी आप इसे कहते हैं। पूर्व बाल्यावस्था से प्रश्न बार बार जो है ये पूछा जाता है कि खिलौनों की आयु जो है वो किसे कहा जाता है। आपका यूपी टेट में भी एक बार पूछा जा चुका है। शारीरिक विकास में भी आप कह सकते हैं बहुत तीव्र गति से जो है इसमें तीव्रता आपको देखने को मिलती है। इसके साथ साथ नर्सिज्म जिसे हम कहते हैं स्वप्रेम की भावना, वो भी इसमें अत्यंत जो है वो प्रबल होती है। और ऐसी बहुत सी हैं जो विशेषताएं जैसे कि मूल प्रवृत्तियां हो गया, उस पर आधारित भी कहीं ना कहीं इसमें आपको देखने को मिलता है। और जो प्रश्न मैं आपका कह रहा था दल समूह में रहने की अवस्था, ये जो है वो पूर्व बाल्यावस्था में ना कहकर आप कह सकते हैं संपूर्ण बाल्यावस्था यहाँ पर लिखा होता तो जो है उसको कहते हैं। यदि यहाँ पर केवल और केवल बाल्यावस्था पूछा होता तब आपका दल समूह में रहने की अवस्था जो है वो आ जाता है, परंतु यहाँ पर पूर्व लग गया इसलिए आपका ये जो है वो विशेषता नहीं जो है वो होगी। अगला प्रश्न 99 देखते हैं, कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य है। तो चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? तो कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य ऐसे अभिभावकों के बालकों से है जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की जो सीमा है उससे भी नीचे के वर्ग में जो है वो आते हैं। और अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न नंबर हंड्रेड है, और बाकी आगे के जो पचास प्रश्न हैं उनको जो है हम आगे वाले पार्ट्स में जो है वो देखेंगे। तो लास्ट प्रश्न है आपका कि समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों और रिक्तियों के प्रति जो सजगता है वो विशेषता है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो अवश्य कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले पार्ट जो है आपसे मिस ना हो। तो बात कर लेते हैं उत्तर की, सही होगा आपको ऑप्शन नंबर सी, सृजनशील बालकों की जो है वो सही हो जाएगा। इसमें समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण जो है उनके दोषों, कमियों और रिक्तियों के प्रति सजगता, ये सभी विशेषताएं जो है वो देखने को मिलती हैं। सृजनशील बालक आप कह सकते हैं जिनमें क्रिएटिविटी जो है वो होती है। तो इसी के साथ हमारे आज के प्रश्न समाप्त होते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग.